दोस्तों, आज का ये वीडियो electrical students के लिए बहुत ही अहम है, जो लोग पढ़ाई कर रहे हैं और जो लोग पढ़ा पढ़ाई ख़त्म हो गया लेकिन जॉब की तलाश में है, उन सभी के लिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है। तो ध्यान से देखिए इस वीडियो को। ये वाला आपको जो दिखाई दे रहा है, ये वाला एक ht motor है और ये ht motor का टर्मिनल बॉक्स है। टर्मिनल बॉक्स के नीचे देखिए एक ब्लैक कलर का केबल आपको दिखाई दे रहा है, मतलब एक टर्मिनल बॉक्स के साथ एक केबल कनेक्टेड है। और ये जो ht motor, ये 200 किलोवाट का motor है, 6.6 के वोल्टेज इसको दिया जाता है। N G F Mac N G F Mac का motor है। अभी आपने एक साइड देख रहा था, अभी ये वाला है जो है उसका दूसरा हाफ है। ये वाला इतना बड़ा motor है कि हमारा कैमरा फ्रेम में भी नहीं आ रहा है। तो एक साइड में पहले आपने देखा है कि वो जो टर्मिनल बॉक्स दिखाई दे रहा था उसमें केबल कनेक्टेड था, लेकिन ये वाला जो टर्मिनल बॉक्स है इसके साथ कोई भी केबल कनेक्टेड नहीं है। ये वाला टर्मिनल बॉक्स को हम लोग स्टार पॉइंट बोलते हैं। जनरली motor दो तरह के कनेक्शन में होते हैं, स्टार कनेक्शन और दूसरा वाला है डेल्टा कनेक्शन। स्टार कनेक्शन मतलब motor का तीन वाइंडिंग है, यू वी डब्ल्यू ऐसे आप तीन वाइंडिंग बोल सकते हैं। तो तीन वाइंडिंग का हमारा सिक्स एंड निकलेगा, U one, V one, W one और U two, V two, W two. अगर हम U two, V two, W two को हम तीनों एंड को एक साथ जोड़ लेंगे तो वो वाला हो जाएगा स्टार कनेक्शन हुआ है। तो पहले क्या करेंगे, megger करने के लिए हम जो केबल कनेक्टेड हो तो हुआ था पहले उसको केबल को निकाल लेंगे motor से, motor टर्मिनल से केबल को निकाल लेंगे। लेकिन ये काम शुरू करने से पहले सबसे पहले इम्पोर्टेंट चीज़ है, इंश्योर कर लीजिए कि ये motor पूरी तरह से आइसोलेटेड हो, इलेक्ट्रिकली आइसोलेटेड हो। आपका जो इंजीनियर आपको काम दे रहा है तो वो उसका वर्क परमिट लेके आए, आइसोलेटर पूरी तरह से बंद होना चाहिए, फिर आप ये काम कर सकते हैं। पहले आज तो क्या करेंगे, हम इसको megger करेंगे। पहले तीन केबल को निकाल लेते हैं, निकाल लेने के बाद फिर आर को ग्राउंड के साथ megger करेंगे, वाई को ग्राउंड के साथ megger करेंगे, फिर ब्लू फेज को ग्राउंड के साथ megger करेंगे। ये वाला क्या है, ये वाला एक megger है, डिजिटल megger, इसको बोला जाता है डिजिटल megger, क्योंकि ये जो वैल्यू दिखा रहा है सब डिजिट में दिखा रहा है। देखिए अभी 19.24 ऐसे मेगा ओम वैल्यू दिखाई दे रहा है। और इसका जो वोल्टेज सेटिंग हम करेंगे, कैसे सेट करें, देखिए यहाँ पे जो लेफ्ट साइड में जो स्विच राउंडिंग स्विच दिया है, देखिए वोल्टेज लिखा है fifty volt, one twenty five volt, two fifty, five hundred, one thousand volt. तो इसको वन थाउजेंड पे सेट करके हम तीनों फेज में megger करेंगे। देखिए जो megger से दो वायर निकले हैं, एक रेड वाला वायर और दूसरा ब्लैक वाला वायर। रेड वाला वायर को हम लगाएंगे लीड में, ब्लैक वाले को लगाएंगे ग्राउंड पे लगाएंगे। तो ऐसा करने से हमको जो phase to earth insulation value पता चलेगा। ऐसे हम तीनों फेज के साथ सेपरेट सेपरेट करके चेक करेंगे। फिर तीनों फेज के साथ हो जाने के बाद फिर हमको phase to phase megger value check करेंगे। अभी जैसे हम कर रहे हैं फेज टू आर के, आर को वाई के साथ phase to phase value check कर रहे हैं। Phase to phase value check करने से हमेशा वैल्यू जीरो आना चाहिए। जैसे कि अभी हम प्रेस किया, प्रेस किया तो हमको दिखाई दिया जीरो मेगा ओम दिखाई दिया, मतलब फेज टू फेज हमेशा जीरो आएगा और फेज टू अर्थ कुछ ना कुछ वैल्यू आना चाहिए। ऐसे तीनों फेज के साथ इंटरचेंज करते हुए चेक करते जाए। जैसे आर को वाई के साथ अभी कर रहे हैं, वाई को ब्लू के साथ कर रहे हैं, फिर लास्ट में ब्लू को आर के साथ फेज टू फेज वैल्यू ऐसे चेक करेंगे। फिर आपको तीनों को वैल्यूज को सब नोट कर लीजिए। उसके बाद क्या करेंगे, motor का जो दूसरा टर्मिनल बॉक्स का बॉक्स था, टर्मिनल बॉक्स को खोलने के बाद आपको ऐसा नज़र आएगा। देखिए वन टू थ्री तीन टर्मिनल निकले हैं और तीनों टर्मिनल को एक ही पॉइंट में कन्वर्ट कर दिया गया है, वन पॉइंट में कन्वर्ट कर दिया गया है। छोटा सा बस बार का लिंक लगाते उसको तीनों को एक साथ शॉर्ट कर दिया गया है। तो इसको हम बोलेंगे स्टार पॉइंट। इस स्टार पॉइंट को खोलने का मतलब है कि जो तीन वाइंडिंग है, सेपरेट सेपरेट तीन वाइंडिंग है, उसी तीनों वाइंडिंग का अर्थ के साथ वैल्यू क्या आ रहा है देख उसको हम चेक करेंगे। फिर ये खोलने के बाद वाइंडिंग टू वाइंडिंग उसका रेजिस्टेंस कितना है उसको भी चेक करेंगे। अगर वाइंडिंग टू वाइंडिंग मान लीजिए megger करते हुए जीरो वैल्यू आ गया, तो इसका मतलब वाइंडिंग टू वाइंडिंग अंदर पे कहीं पे शॉर्ट है या उसका इंसुलेशन ख़राब हो गया है। तो ऐसा अगर फॉल्ट निकलेगा तो हम फिर उसको motor को भेज देंगे, रिवाइंडिंग शॉप भेज देंगे, उसको दोबारा रिपेयर करना पड़ेगा, उसका वाइंडिंग का इंसुलेशन डैमेज हो सकता है। तो अभी ये स्टार पॉइंट तीनों लीड ओपन हो गया। ओपन होने के बाद हम पहले क्या करेंगे, फेज टू अर्थ जैसे हम कर रहे हैं, एक लीड को लगाया टर्मिनल में, दूसरा लीड को लगाया ग्राउंड पे, फिर megger को 1000 वोल्ट पे सेट करके उसको प्रेस किया। तो देखिए धीरे धीरे जो रीडिंग है, रीडिंग इंक्रीज हो रहा है, 31.9, 32.2 ऐसा धीरे धीरे मेगा ओम वैल्यू सब आ रहा है। फेज टू अर्थ हमेशा मेगा ओम में वैल्यू आएगा, क्योंकि इंसुलेशन कुछ ना कुछ इंसुलेशन रहना चाहिए तो मोटर सही है। अगर इंसुलेशन जीरो आ जाएगा, इसका मतलब है कि वाइंडिंग वाइंडिंग का इंसुलेशन फेलियर हो गया, वाइंडिंग डायरेक्ट अर्थ को टच कर रहा है, तो ये फॉल्ट कंडीशन है। अगर जीरो आएगा तो फॉल्ट कंडीशन है, आपको मोटर को रिपेयर करने रिपेयर कर सबको भेजना पड़ेगा। अभी तीनों टर्मिनल को फिर वन टू थ्री तीनों टर्मिनल को सेपरेट सेपरेट अर्थ के साथ चेक कीजिए और वैल्यू नोट कीजिए। दोस्तों ये जो वीडियो आप देख रहे हैं, ऐसा वीडियो यूट्यूब में आप फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, ht motor का megger फर्स्ट टाइम आप लोग देख रहे हैं, तो जल्दी से जल्दी इस चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और ढेरों सारा शेयर भी कीजिए, कमेंट करना शुरू कर दीजिए भाइयों। ये हो, हो जाने के बाद अभी हम क्या कर रहे हैं, फेज टू फेज megger कर रहे हैं। देखिए दूसरे वाला साइड का हमने केबल को निकाल दिया है, इसी साइड का स्टार पॉइंट को निकाल दिया है, मतलब तीनों वाइंडिंग पूरा सेपरेट है। अभी अभी वाइंडिंग टू वाइंडिंग चेक कर रहे हैं, megger कर रहे हैं। वाइंडिंग दो वाइंडिंग के बीच में क्या रेजिस्टेंस है उसको हम चेक कर रहे हैं, इंसुलेशन का रेजिस्टेंस क्या है। अभी ये तीनों में भी सेपरेट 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 करके चेक करें। फर्स्ट आर को वाई के साथ, फिर वाई को ब्लू के साथ, फिर ब्लू को आर के साथ, ऐसा हमको तीन बार चेक करना है। देखिए वैल्यूज आ रहा है thirty four, thirty six mega ohm, thirty six point four increase हो रहा है। आपको ये जो प्रेस वाला बटन है, जो थंब पे प्रेस किया हुआ है, उसको आप लोग थर्टी सेकेंड से वन मिनट तक प्रेस करते रहिए, तो उसी से आपको पता चलेगा कि वैल्यू कितना है। अभी थर्ड में हम क्या चेक करेंगे, वाइंडिंग सही है कि नहीं, मतलब वो जो वाइंडिंग एक एंड उस साइड से है और वन एंड आपको स्टार पॉइंट में दिखाई दे रहा है, तो वो वाइंडिंग अगर बीच में कहीं पे ओपन है उसको भी चेक करना पड़ेगा। बीच में अगर वाइंडिंग कट गया है तो भी आपका मोटर खराब माना जाएगा। उसको चेक करने से हमेशा ये जो वाइंडिंग टू वाइंडिंग वैल्यू वो हमेशा जीरो आना चाहिए। दोस्तों ये मोटर का तीनों जो वाइंडिंग है, तीनों वाइंडिंग सही है, मतलब बीच में किसी का भी ओपन नहीं है, ओपन नहीं हुआ है। कैसे हम चेक करेंगे, इसे हम आसानी से एक मल्टीमीटर लेके चेक कर सकते हैं। जैसे मैंने पहले बोला था कि मोटर का छः एंड होते हैं, तीन वाइंडिंग का सिक्स एंड्स होते हैं, तो एक वाइंडिंग का अगर दो एंड के बीच में हम कंटिन्यूटी चेक कर लेंगे तो कंटिन्यूटी आ जाएगा।
तो हमें पता चलेगा कि ये वाला वाइंडिंग सही है। ऐसे तीन वाइंडिंग को हम तीनों बार चेक करना है, first end and last end, first and last के बीच में हमें ऐसे चेक करते रहना चाहिए। चेक करने से ही पता चलेगा कि तीनों वाइंडिंग सही है। और तीनों वाइंडिंग का वो जो मल्टीमीटर में जो थोड़ा सा भी रेजिस्टेंस वैल्यू दिखाएगा वो तीनों का सेम रहना चाहिए। ये भी एक इम्पोर्टेंट चीज़ है, तीनों वाइंडिंग का वाइंड रेजिस्टेंस वैल्यू भी सेम रहना चाहिए। तो हम क्या करेंगे, एक छोट एक लंबा सा वायर लेंगे। लंबा वायर क्यों? क्योंकि स्टार पॉइंट से जो हमने तीन लीड दिखाया था, तीनों लीड्स के साथ ये मल्टीमीटर से चेक करेंगे। तो मल्टीमीटर का वायर तो वहाँ तक रीच नहीं होगा, वहाँ तक पहुँचेगा नहीं, तो वहाँ से एक छोटा सा पतला सा लंबा सा वायर लेके हमें इसी एंड पे आना है। उस साइड पे एक आदमी रहेंगे, वो आदमी का काम है कि वहाँ पे बस एक लीड पे वो वायर को लगाना है और वो केबल को इस साइड डाल देंगे। इस साइड में हम क्या करेंगे, देखिए मल्टीमीटर है, मल्टीमीटर का दो वायर निकला है, एक रेड वाला और दूसरा वाला है ब्लैक वाला। रेड वाला को हमने लगाया है, देखिए उधर से जो ब्लैक कलर का जो वायर आया है उसी वायर में हम रेड वालों को लगाए हैं और ब्लैक वाले को इसी साइड का एक टर्मिनल में लगाए हैं, लीड में लगाए हैं। ऐसे तीनों के साथ हम टच करते जाएंगे। फर्स्ट वाले में ओपन दिखाया तो सेकंड वाले में टच करेंगे, सेकंड वाले में ओपन दिखाया तो थर्ड वाले में टच दिखाया। यानी मतलब कि हमें तो पता नहीं है ना उस वाले का जो लीड आया है इस साइड में कौन सा वाला है, तीनों में से कौन सा वाला है, वो वाला वाइंडिंग हमको पता नहीं है, इसलिए हमको एक एक के साथ उसको टच करते रहना चाहिए। टच करने से हमको एक ही टर्मिनल में उस वो जीरो दिखाया, बाकी दो में ओपन दिखाया। जैसे यहाँ पे एक के साथ वो जीरो दिखाया तो हमें पता चल गया कि ये वाला वाइंडिंग सही है, एक वाइंडिंग सही है। फिर नेक्स्ट वाइंडिंग की तरफ जाए। नेक्स्ट वाइंडिंग मतलब वो आदमी को बोलेंगे जो पीछे जो स्टार पॉइंट में जो आदमी खड़ा है उसको इंस्ट्रक्शन देगा कि दूसरे वाला लीड पे वो केबल को लगाओ। वो लगाने के बाद फिर हम यहाँ पे बाकी दो टर्मिनल के साथ उसको चेक करेंगे। एक के साथ ओपन आएगा, दूसरे के साथ वो जीरो दिखाएगा। तो जिस जिसके साथ जीरो दिखाएगा, जीरा या जीरो या थोड़ा बहुत जो रेजिस्टेंस वैल्यू आएगा उसको हम पता चलेगा, उसी से पता चलेगा वो वाला वाइंडिंग सही है। ऐसे तीनों को ऐसे करते हैं हम, तीनों का वाइंडिंग का रेजिस्टेंस हम चेक कर लेंगे, कंटिन्यूटी चेक कर लेंगे, हमको पता चल जाएगा तीनों वाइंडिंग बीच में कहीं पे भी ओपन नहीं हुआ है। और फिर ये वैल्यू को सब हम नोट कर लेंगे। देखिए ये जो स्टार पॉइंट में ये आदमी क्या कर रहे हैं, तीनों पॉइंट में एक एक करके वो ऐसे लगाएंगे। पहले ऊपर वाला में लगाया, फिर साइड वाला में ऐसे लगाया, फिर उस साइड का जो जो आदमी वहाँ पे टेक्नीशियन काम कर रहे हैं वो तीनों के साथ चेक कर लेंगे। फिर इनको इंस्ट्रक्शन देगी थर्ड वाले में लगाओ, तो ये थर्ड वाले में भी ऐसा वो वायर को लगाएंगे।
ऐसे हम ये वाला करेंगे क्योंकि ये बड़ा मोटर है, इसीलिए हमको एक लंबा सा पतला सा वायर चाहिए। स्टार पॉइंट से उसी साइड तक एक लंबा सा वायर चाहिए। और फाइनली लास्ट में भी हम और एक बार इसको मेगर कर लेते हैं, दोबारा थोड़ा मेगर करके, क्योंकि स्टार पॉइंट ओपन हुआ है, megger value थोड़ा चेक कर ले लेते हैं। और मेगर करने से भी वो दिखाई दे रहा है कि मोटर जो है उसका megger वैल्यू सही है। फिर हम इसको और एक बार नोट कर लेंगे। देखिए कैसे आसानी से ये काम हो गया। इतना बड़ा मोटर है, काम बड़ा लग रहा है, लेकिन तीन आदमी से ये काम हम आराम से कर सकते हैं। देखिए आराम से ये काम हो गया। लेकिन हमेशा ध्यान में रखिए कि काम करते समय सेफ्टी का हमेशा ख्याल रखिए। ये वाला देखिए लास्ट में क्या कर रहे हैं, देखिए राइट साइड हैंड में वो एक लीड को अर्थ के साथ लगाए लगाए हैं और लेफ्ट वाला हैंड में वो वायर का लीड को टर्मिनल के साथ टच करते रहे हैं। इसका मतलब है कि जो भी थोड़ा बहुत चार्ज होगा मेगर कर, कर, करने के टाइम थोड़ा बहुत चार्ज रह जाता है, उसी चार्ज को हम डिस्चार्ज करना पड़ता है। ये भी एक इम्पोर्टेंट चीज़ है। मेगर ख़त्म होने के बाद मोटर को डिस्चार्ज कर दीजिए। अभी हमारा मोटर का मेगर हो गया, megger वैल्यू जो है वो सही निकला, या मतलब motor is okay. Then हमको क्या करना है, फिर से वो जो स्टार पॉइंट को उसको स्टार पॉइंट को कनेक्ट कर देना है। स्टार पॉइंट कनेक्ट करने के बाद फिर हमको केबल को टर्मिनल के साथ लगा देना है। हमेशा ध्यान में रखें कि जो आर फेज, वाई फेज और ब्लू फेज जैसा सीक्वेंस में हमने केबल लगाया था, मतलब खोलने के टाइम जिस सीक्वेंस में खोला था वही वायर को उसी टर्मिनल पे लगाना है। सीक्वेंस चेंज नहीं करना है। सीक्वेंस चेंज करेंगे तो मोटर उल्टा घूमने लगेगा, उल्टा घूमने लगेगा तो फिर प्रोडक्शन में प्रॉब्लम होगा। ये ये भी एक बात ध्यान में रखिए कि केबल हमेशा जैसा लगा हुआ था वैसे ही लगाइए। फिर टाइट हो जाने के बाद फाइनली मोटर का टर्मिनल कवर को लगा दीजिए। टर्मिनल कवर में देखिए कितना सारा बोल्ट लगा हुआ है। तो ये जो काम होता है जनरली वन आवर का काम होता है, इतना आसान काम नहीं है ये, एक घंटा तो लगेगा इस काम में। From motor shutdown to complete the work it will take one hour. और तीन आदमी से ये काम आप कर सकते हैं। दो आदमी होगा तो काम में बहुत ही दिक्कत आएगा करने में। तीन आदमी होगा तो काम आराम से हो सकता है। तो दोस्तों आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के बताइए। दोस्तों अगला वीडियो में हम देखेंगे कि अगर मोटर का टर्मिनल बॉक्स का बोल्ट खोलते समय बोल्ट बीच में टूट गया तो इस बोल्ट, उसी बोल्ट को हम कैसे निकालेंगे। दोस्तों अगर ये चैनल आपको अच्छा लग रहा है, कुछ नया सीखने को मिल रहा है, तो ये चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। और चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत ही आसान है। देखिए यहाँ पे लिखा गया है सब्सक्राइब, आपको बस इस सब्सक्राइब बटन को ऐसे प्रेस करना है, हो गया सब्सक्राइब। और उसके बाद साइड में देखिए एक घंटी नज़र आ रहा है, तो आपको बस इस घंटी को दबाना है और दबा के ऊपर में जो ऑल लिखा है ऑल वाला बटन को प्रेस करना है, तो आपका प्रोसेस कंप्लीट हो गया। ऐसा करने से आप हमारा जो अपकमिंग वीडियो सब आएगा आप उसे आसानी से देख सकते हैं। तो चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कीजिए।